Hello friends, welcome to my channel. आज हम सूजी चीला बनाएंगे। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो पास में जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है इसको क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सूजी चीला बनाने के लिए हम यहाँ पे लिए हैं दो कप सूजी, एक कप दही, एक बड़ा साइज कैप्सिकम को हम छोटा छोटा काट के रखे हैं, दो मीडियम साइज ओनियन को चॉप करके रखे हैं, दो मीडियम साइज टमाटर को इसका जो बीज का हिस्सा है इसको निकाल दीजिए और बाहर का हिस्सा है इसको काट दीजिए। पेपर पाउडर और नमक को एक साथ मिला के रखे हैं। चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स, चॉप्ड धनिया पत्ता, चॉप्ड कड़ी पत्ता, दो ग्रीन चिली को हम चॉप्ड करके रखे हैं, नमक स्वाद के हिसाब से। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सूजी चीला बनाने के लिए जो सूजी है इसमें हम दही डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे, दो ग्रीन चिल्ली, नमक भी डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी और लगेगा, नहीं तो ये बहुत सूखा हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा। अभी थोड़ा सा पानी और इसमें डालेंगे। देखिए अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर दिए। अभी इसको कवर करके पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अभी इसको कवर करके पंद्रह बीस मिनट के लिए रख देंगे। अभी देखिए पंद्रह मिनट हो गया है। देखिए ये बहुत ड्राई है, सूजी सारा पानी सोख कर लिया है। अभी इसमें हम पानी और डाल के इसका घोल तैयार करेंगे। एक साथ नहीं डालना है पानी, आपको धीरे धीरे डाल के इसको मिलाना है। देखिए पानी डाल के इतना ही थिक रहेगा घोल। ऐसे ही घोल बनाना है आपको, इतना ही थिक रखना है। धीरे धीरे करके पानी डालना है, एक साथ नहीं डालना है और इतना ही थिक रखेंगे आप। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है कि ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है, छोटा छोटा बनाना है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं बनाना है। अभी हम इसमें सारे सब्जी डाल देंगे जो काट के रखे थे।
ओनियन, कैप्सिकम, टमाटर, धनिया पत्ता, कड़ी पत्ता। अभी हम इसको कवर कर देंगे। अभी हम इसको कवर और दो मिनट के बाद इसको चेक करेंगे। ऊपर से पता चल जाएगा हो गया है, तभी हम इसको चेक करेंगे। देखिए ऊपर एकदम ड्राई हो गया है। अभी हमको पता चल गया है कि ये हो गया है। अभी हम इसके ऊपर थोड़ा सा पेपर पाउडर और नमक डाल देंगे और इसको पलटाएंगे। देखिए ये अच्छे से हो गया है, इसको निकाल देते हैं। ऐसे करके दूसरा भी बना लेंगे हम। ऐसे ही इसके ऊपर कैप्सिकम, हम इसके ऊपर कैप्सिकम, टमाटर, ओनियन, धनिया पत्ता, कड़ी पत्ता सारे चीज़ डाल देंगे। थोड़ा सा ऑयल भी डाल देंगे। अभी हम इसको कवर कर देंगे। जब ऊपर पूरा ड्राई हो जाएगा तभी हम इसको चेक करेंगे। देखिए दो, एक दो मिनट के बाद देखिए ऊपर ड्राई हो गया है। अभी इसके ऊपर पेपर पाउडर नमक डाल के इसको पलटाएंगे। देखिए ये हो गया है। इसको ज़्यादा हाई फ्लेम में आपको नहीं करना है, मीडियम फ्लेम में करना है। अभी हम इसको निकाल देते हैं। ऐसे करके दूसरा भी बना लेंगे। देखिए कितना जल्दी और कितने अच्छे से सूजी चीला बनके तैयार हो गया। ये खाने में बहुत टेस्ट लगता है। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.